तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये मैंने जो है ओपन किया हुआ है। ये जो है ऑफिशियली साइट है हिंदुस्तान लाइव पेपर का। आप यहाँ पे देख सकते हैं हिंदुस्तान का मैंने पेपर ओपन किया हुआ है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो दो फरवरी के डेट में यहाँ पे जो है विज्ञापन जारी हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला, और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, तो हमने इसको क्लिक किया तो यहाँ पे देखेंगे तो ये चीज़ें यहाँ पे जो है जानकारी शेयर किया गया है कि आपका जो है ये आवेदन जो है आज से यानी दो फरवरी से यहाँ पे देखेंगे तो दिया हुआ है कि स्टार्ट हो रहे हैं। आप जो है पंद्रह फरवरी तक आप फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं। तो ये ऑफिशियली है उनके लिए जो लोग बोलते हैं कि फेक है, तो आप यहाँ देख लीजिए पहले, और इसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन को हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपने ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लिया। अब देखिए ये इसका जो है ऑनलाइन का पोर्टल है जहाँ से आपको फॉर्म को भरना है। अभी आप रजिस्ट्रेशन करने जाएंगे तो अभी रजिस्ट्रेशन हो नहीं रहा है, हो सकता है एक दो घंटे बाद अच्छे से वेबसाइट काम करना शुरू कर दे। आप यहाँ से विज्ञप्ति को भी डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ लॉगिन करने का पेज है, आप यहाँ लॉगिन करेंगे। चलिए हम जो है ऑफिशियली नोटिफिकेशन को समझते हैं, पूरी जानकारी को बताते हैं आपको अच्छे से, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो, कोई भी समस्या ना हो, क्योंकि इस बार जो है बहुत सारी चीज़ों को बदलाव किया गया है। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ सके। फोटो का बैकग्राउंड क्या अपलोड करना है, एप्लीकेशन फ़ी क्या होनी चाहिए, आ, क्या आईटीआई वाले कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं, भर सकते हैं, Diploma वाले फॉर्म भर सकते हैं, नहीं भर सकते हैं, अगर मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ साथ साथ DELED कर सकता हूँ, नहीं कर सकता, सारी चीज़ों को हम यहाँ पे डिस्कस भी करेंगे। अब वीडियो को फ्रेंड्स लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ सके। तो ये विज्ञापन आप देख सकते हैं, DELED पाठ्यक्रम के सत्र चौबीस छब्बीस में नामांकन हेतु DELED संयुक्त परीक्षा प्रवेश परीक्षा दो हज़ार चौबीस का आयोजन के संबंध में आवश्यक सूचना। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपका ऑनलाइन का जो है लिंक जो है बताया गया कि दो फरवरी से लेकर पंद्रह फरवरी तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और यहाँ बोला गया कि प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थी के नामांकन हेतु मेधा सूची एवं संस्था की प्राथमिकता के आधार पर संस्था आवंटित होगा। मतलब क्या कि पहले आप यहाँ पे फॉर्म भरेंगे, फिर आपका आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा। एंट्रेंस एग्जाम होने के बाद से आपका एक मार्क्स मिलेगा, उस मार्क्स के आधार पे आप काउंसलिंग करेंगे, मतलब Result आएगा। अब जो आप कॉलेज चूज करेंगे उसके अकॉर्डिंग जो आपका प्रीफरेंस यहाँ पे मिलेगा और आपका एडमिशन होगा। तो ये प्रोसेस होता है, इन्होंने प्रोसेस यहाँ पे ऑलरेडी लिख दिया हुआ है। प्रारंभिक परीक्षा का Diploma, अब देखेंगे यहाँ पे प्रारंभिक शिक्षा का Diploma ये होता है, इससे बोला जाता है प्रारंभिक शिक्षा का Diploma है। DELED अध्यापक शिक्षा दो वर्षों का व्यावसायिक कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य है शिक्षा की प्रारंभिक अवस्था अर्थात कक्षा एक से आठ तक के लिए अध्यापकों को तैयार करना। मतलब अगर आप ये Diploma कोर्स करते हैं DELED तो आप क्लास एक से लेकर आठवीं तक के बच्चों को जो है पढ़ा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर भी टर्म कंडीशन है, अगर आप ट्वेल्थ पास पे और आप Diploma कर लेते हैं तो आप एक से पाँच के लिए ही फॉर्म भरेंगे, मतलब एक से पाँच तक ही पढ़ाएंगे। अगर आप ग्रेजुएशन कर लिए हैं और फिर आप Diploma कर रहे हैं तो आप जो है एक से आठ तक में आप पढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे शर्त कंडीशन होता है। अब इसमें भी आपको ना सीटेट का जो है पेपर वन पास को होना होगा तो एक से पाँच पढ़ाएंगे, और फिर सीटेट का पेपर टू पास करेंगे तब जाके छः से आठ के लिए आप जो है आवेदन कर पाएंगे जब भी वैकेंसी आएगी फ्यूचर में। तो, तो ये आपका होता है। अवधि बोला गया कि दो वर्षों का यह अवधि होने वाला है। प्रत्येक वर्ष में कार्य करने के कम से कम 200 दिन होंगे जिसमें परीक्षा और प्रवेश की अवधि शामिल नहीं होगी। यहाँ लिखा गया है आपका मतलब जो है कितने दिन का ये पाठ्यक्रम है, सारी चीज़ें दिया गया है। अब यहाँ पे बोला गया कि न्यूनतम 80% आपको जो है ना प्रेजेंटेशन होना जरूरी है, मतलब आप कॉलेज में 80% तक आपकी उपस्थिति जरूरी है, तभी जाके आपको जो यहाँ पे सर्टिफिकेट वगैरह मिलता है अच्छे से। अब यहाँ बोला गया कि शैक्षणिक योग्यता क्या चाहिए, फॉर्म भरने के लिए क्या चाहिए। देखिए फॉर्म भरने के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन देख रहे हैं ना, मिनिमम क्वालिफिकेशन 50% अंकों के साथ आप पास हैं तो इस पाठ्यक्रम में पात्र हैं, इस फॉर्म को भरने के लिए आप पात्र होंगे। नामांकन हेतु आरक्षित कोटि निःशक्ता उम्मीदवार के लिए 5% की छूट होती है। मतलब क्या कि अगर कोई कैंडिडेट जो है आरक्षण से आता है, जैसे कि एस सी एस टी हो गया या विकलांग हो गया, पी एच हो गया, तो उनको जो है इंटरमीडिएट में 45% भी पास है तो फॉर्म को भर सकता है, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला। तो वो यहाँ पे चीज़ें लिख दिया गया है कि 5% जो है छूट मिलेगा किनको, तो जो आरक्षित कोटि से आते हैं और निःशक्त यानी विकलांग हैं। अब यहाँ बोला गया 50% अंकों के साथ मौलवी की परीक्षा पास करने वाले उर्दू अभ्यर्थी DELED पाठ्यक्रम में पात्र होंगे, यानी जो मौलवी की परीक्षा पास किया हुआ है 50% अंकों के साथ, वो भी यहाँ पे DELED के लिए अप्लाई कर सकते हैं। DELED पाठ्यक्रम में नामांकन लेने हेतु अभ्यर्थी सॉरी हेतु आयोजित होने वाली परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए वैसे अभ्यर्थी भी आवेदन जमा कर सकेंगे जो वर्ष 2024 की इंटरमीडिएट अथवा उसके समकक्ष वार्षिक परीक्षा 2024 में सम्मिलित होंगे। मतलब यहाँ बोला गया है कि अभी आप सबको पता है बोर्ड की एग्जाम चले 2024 वाला, तो जो कैंडिडेट्स अपीयरिंग है वो भी यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं अपीयरिंग डाल के, तो उनसे जो है बारहवीं क्लास की जानकारी नहीं मांगी जाएगी। जब आप फॉर्म भरेंगे तो आप पूछेगा कि आप पास कर चुके हैं बारहवीं की अपीयरिंग है, तो आप अपीयरिंग चूज के फॉर्म को भरेंगे। जो लोग 2024 में वार्षिक परीक्षा में अभी सम्मिलित हैं, अभी उनका Result आना बाकी है, और Result जब आएगा तो आप ये निश्चिंत कर लेंगे कि हमारा आपका 50% होना चाहिए, वरना आपका कोई भी फायदा नहीं होगा फॉर्म भरने में। तो ये आपको जरूरी है, 50% चाहिए चाहिए। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वैसे अभ्यर्थी जो शास्त्री, पॉलिटेक्निक, आईटीआई या अन्य प्रकार की योग्यता रखते हैं वे DELED कोर्स में नामांकन के पात्र नहीं होंगे। यानी जो कैंडिडेट्स आईटीआई कर रखा है, पॉलिटेक्निक कर रखा है या शास्त्री जैसे कोर्स कर रखा है, वो जो है इस कोर्स के लिए एलिजिबल नहीं है। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा हुआ है, आप चाह रहे हैं कि हम जो है DELED करें, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अगर आप बारहवीं जो है आर्ट से पढ़ रखे हैं, साइंस से पढ़ रखे हैं या कॉमर्स से पढ़ रखे हैं, तो आप फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। लेकिन यहाँ पे आईटीआई, Diploma, शास्त्री वाले कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। इसके अलावा बोला गया लेकिन यदि किसी अभ्यर्थी ने प्लस टू में वोकेशनल कोर्स के अंतर्गत योग्यता हासिल की है, यानी बहुत सारे लोग वोकेशनल के थ्रू भी यहाँ पे कोर्स करते हैं, अथवा जिन्होंने माध्यमिक के बाद इंटरमीडिएट अथवा फोकानिया के बाद इंटरमीडिएट योग्यता हासिल की है, वे DELED कोर्स में नामांकन के पात्र यहाँ पे होने वाले हैं। Age Limit भी यहाँ पे निर्धारित की जाती है, कम से कम आपकी उम्र जो है जनवरी 2024 को 17 वर्ष आपकी होनी चाहिए।
अब हम समझते हैं यहाँ पे न्यूनतम उम्र जो है सत्रह वर्ष यहाँ पे बताई गई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इससे जो है ज़्यादा है तो कोई दिक्कत नहीं है, इससे कम नहीं होना चाहिए। अब प्रवेश प्रक्रिया क्या है, एडमिशन का प्रोसेस क्या है। देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित DELED ऑनलाइन संयुक्त प्रवेश परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेधा सूची बनता है और उसके बेस पे सभी सरकारी और गैर सरकारी संबद्धता अध्यापक शिक्षा संस्थानों में प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा कोर्स में नामांकन हेतु बिहार सरकार के आरक्षण नियमों के अनुसार यहाँ पे जो है कला यानी आर्ट्स, वाणिज्य एवं विज्ञान विषयों के लिए निर्धारित संस्था एवं अभ्यर्थियों द्वारा महाविद्यालय के लिए दी गई प्राथमिकता को दृष्टिपथ में रखते हुए ऑनलाइन कंप्यूटरीकृत रूप से अभ्यर्थियों को महाविद्यालय आवंटित किया जाता है। यानी आपकी मेरिट के बेस पे सिलेक्शन होता है। जो आप एंट्रेंस एग्जाम देंगे उसमें जो आपका परसेंटेज आएगा उसके बेस पे निर्धारित होगा कि आप जो है कौन सा कॉलेज चॉइस किए हुए हैं और उसके बेस पे ही फ्रेंड्स आपका आगे का प्रोसेस यहाँ पे ये लोग देते हैं। अब देखेंगे तो आरक्षण जो है बिहार के जो निवासी हैं एस सी एस टी उनको, बी सी ए बी सी को, उनको जो यहाँ पे आरक्षण मिलता है। जैसे यहाँ देखेंगे तो एस सी के लिए यहाँ पे देखेंगे बताया गया है कि बीस प्रतिशत आरक्षण है, एस टी के लिए दो प्रतिशत, बी सी के लिए अठारह प्रतिशत। सीटों के मैं बारे में बात कर रहा हूँ, मान लीजिए अगर तीस हज़ार सीट है ना तो तीस हज़ार सीट में ना एस सी के लिए आपको जो है बीस परसेंट का आरक्षण यहाँ पे दिया गया है और S C S S T के लिए यहाँ पे दो प्रतिशत, एस सी के लिए बीस परसेंट, अठारह प्रतिशत जो है बी सी कैंडिडेट्स के लिए और ई बी सी के लिए पच्चीस प्रतिशत और ई डब्ल्यू एस के दस प्रतिशत का आरक्षण यहाँ पे प्रावधान किया गया है। मतलब इतने सीटों में से इतना परसेंट कैंडिडेट्स को उस वर्ग से भी सिलेक्शन यहाँ पे किया जाएगा। दिव्यांग को पाँच प्रतिशत और उर्दू विषय के अभ्यर्थी के लिए दस प्रतिशत का यहाँ पे जो आरक्षण यहाँ पे दिया जाएगा। तो जो कैंडिडेट्स उर्दू से करना चाहते हैं उनके लिए अलग से रिजर्वेशन यहाँ पे दिया जा रहा है। अब बात आती है फ्रेंड्स यहाँ पे अगला जो यहाँ पे चीज़ें बताई गई है वो देख सकते हैं यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम के बारे में। अब यहाँ पे ये चीज़ और लिखा गया है कि सभी संस्थानों में कुल सीटों का पचास प्रतिशत विज्ञान और पचास प्रतिशत कला और वाणिज्य यानी आर्ट्स और कॉमर्स के सीट यहाँ पे रखे जाते हैं। जैसे किसी विद्यालय में मान लीजिए सौ सीट है DELED का, तो सौ में से पचास प्रतिशत साइंस हो जाएंगे और पच्चीस पच्चीस आपका जो है कला और वाणिज्य के यहाँ पे होंगे पाठ्यक्रम। अब यहाँ देखेंगे तो एंट्रेंस एग्जाम के बारे में बताया गया तो एक सौ बीस प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, बहु विकल्प होते हैं, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, ढाई घंटे का आपको एग्जाम होता है और एक सही उत्तर के लिए एक अंक आपको दिए जाते हैं। जैसे यहाँ सामान्य हिंदी या उर्दू, तो यहाँ पे पच्चीस प्रश्न की संख्या पच्चीस अंक आपको निर्धारित है। मैथमेटिक्स से पच्चीस क्वेश्चंस, विज्ञान से पच्चीस बीस क्वेश्चंस, सोशल साइंस स्टडीज से बीस क्वेश्चन, जनरल इंग्लिश से बीस क्वेश्चन और लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग से दस क्वेश्चन आपके रहते हैं। एक सौ बीस क्वेश्चंस, एक सौ बीस अंक आपको यहाँ पे दिए जाते हैं। कोई निगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होता है। यहाँ एक चीज़ और लिखा गया है कि न्यूनतम आहार अंक मतलब मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स क्या होता है, तो पैंतीस प्रतिशत आपको एक सौ बीस में लाना जरूरी होता है, तभी आपके एडमिशन होते हैं।
उससे कम लाएंगे तो कोई भी संस्था आपका एडमिशन नहीं लेगा। अब यहाँ पे बोला गया है कि आरक्षित श्रेणी के जो उम्मीदवार हैं उनको 30% अंक लाना जो है मैंडेटरी होता है 120 में। अब देखिए यहाँ पे ये जो न्यूनतम लिखा गया इस पे आप डिपेंड मत रहिएगा कि हम इतना ला देंगे तो हमारा नहीं, आपको अच्छा प्रयास करना है ताकि आपको मैक्सिमम नंबर मिले और आपका यहाँ पे जो है ना इंट्रेंस एग्जाम अच्छे से जाएगा ना, अच्छा आप स्कोर करिएगा तो उतना ही अच्छा आपको कॉलेज मिलेगा, गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, आपकी फ़ी भी बहुत कम लगेगी और आप यहाँ पे एडमिशन ले लेंगे। परीक्षा शुल्क की बात करें तो देखेंगे तो यहाँ पे नौ सौ साठ रुपये आवेदन शुल्क होता है जनरल को, ई डब्ल्यू एस को, बी सी, बी सी को और एस सी एस टी को जो है सात सौ साठ रुपया होता है। आवेदन करने की जो तिथि है पंद्रह फरवरी तक आप फॉर्म को भरेंगे और नॉर्मलाइजेशन अगर मैक्सिमम सीटिंग में एग्जाम होते हैं तो नॉर्मलाइजेशन का जो यहाँ पे उपयोग किया जाएगा। फॉर्म भरने का लिंक यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। सबसे पहले आपको पंजीकरण करना है, फिर फॉर्म भरना है, फिर परीक्षा शुल्क का भुगतान करना है। तो आपके तीन स्टेप में फॉर्म को भरना है। यहाँ पे देखिए फोटोग्राफ और सिग्नेचर का गाइडलाइंस वगैरह दिया हुआ है, आप थोड़ा सा समझ लीजिए। यहाँ पे फोटो और हस्ताक्षर भी आपको अपलोड करना है। तो फोटोग्राफ बोला गया है कि आपको जो व्हाइट बैकग्राउंड का होना चाहिए, सफ़ेद बैकग्राउंड का, और यहाँ पे बीस से सौ के के बीच होना चाहिए। यहाँ देखिए लिखा हुआ है सफ़ेद हल्का हो, हल्का बैकग्राउंड रिसेंट कोई होना चाहिए, रंगीन सफ़ेद बैकग्राउंड अथवा हल्का रंग का होना चाहिए और सिग्नेचर दस से पचास के के बीच होना चाहिए। यहाँ पे जो है ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड जो है मांगे जाएंगे। अब यहाँ पे बोलेंगे तो देखिए अगर कोई जो है अपीयरिंग में है, ट्वेल्थ पास है, अपीयरिंग है, तो वो यहाँ फॉर्म भर सकता है, लेकिन उनको यहाँ पे जो है अपीयरिंग डालेगा ना तो उनसे नहीं मांगा जाएगा, ना ही मार्कशीट मांगा जाएगा, ना सर्टिफिकेट मांगा जाएगा, लेकिन दसवीं का जानकारी आपसे मांगा जाएगा। अगर आप बी सी बी सी से हैं तो अपना नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट लगाएंगे, एस सी एस टी है तो अपना जाति प्रमाण पत्र लगाएंगे, और जो विवाहित महिला है उनकी जो जाति है और वो जो है अपने पिता के नाम एवं पता से निर्गत जो है होना चाहिए, ये यहाँ पे बोला गया है। इसकी वजह से ई डब्ल्यू एस कोई आता है तो अपना ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट देगा, विकलांग है तो अपना विकलांग का सर्टिफिकेट यहाँ पे देगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लगते हैं फॉर्म भरते समय। केवल घोषणा पत्र पर, आवेदन पत्र पर हस्ताक्षर के लिए अंग्रेजी में बड़े अक्षरों कैपिटल का प्रयोग वर्जित है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, अपना सिग्नेचर ऐसे कर देते हैं, देख रहे हैं ना, ऐसे कर, ये जो कि गलत प्रैक्टिस है। आपको कैपिटल लेटर में अंग्रेजी में सिग्नेचर नहीं करने होते, हिंदी में जैसे करते हैं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अंग्रेजी में कैपिटल स्मॉल ध्यान रखना होता है। तो सिग्नेचर हमेशा ऐसे होता है। देखिए मान लीजिए पहला अक्षर आप ऐसे लिखे और फिर ऐसे लिख के आप ऐसे कर दिए, तो ऐसे सिग्नेचर होता है। कुछ अपना यूनिक होना चाहिए। पहला अक्षर जो है आप कैपिटल रखिए, बाकी स्मॉल करके आप सिग्नेचर करेंगे। सही सही जो है भरा जाना सुनिश्चित करेंगे। अगर कुछ भी गलती होता है तो बाद में सुधार करने का मौका नहीं मिलेगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ईबीसी की जगह पे ईडब्ल्यूएस गलती से चूज कर लेते हैं, ईडब्ल्यूएस की जगह पे ईबीसी चूज कर लेते हैं। तो ऐसा ही इन्होंने साफ साफ मना किया, अगर आप गलती कर देते हैं तो बाद में सुधार होगा ही नहीं, क्योंकि कैटेगरी इन्होंने जो है सुधार करने का ऑप्शन दिया ही नहीं है, क्योंकि एप्लीकेशन फ़ी में डिफरेंट पड़ जाएगा तो बाद में ये जो है दिक्कत हो जाएगी। और बहुत सारे लोग बोलेंगे कि सर हम जो है डिग्री का जो है एडमिशन ले लिए, मतलब बी ए बी एस सी कर रहे हैं, तो क्या हम इसके लिए आवेदन दे सकते हैं? नहीं, नो, आप नहीं दे सकते हैं, क्योंकि पहले आप उसको कंप्लीट कर लीजिए बी ए बी एस सी, उसके बाद आप इसमें एडमिशन लेंगे, क्योंकि ये भी जो है रेगुलर क्लास चलते हैं। अगर आपका दोनों डिग्री पकड़ा जाता है तो फिर आप रिजेक्ट हो जाएंगे। आप देखेंगे कि 2023 में मान लीजिए सपोज आपने डिप्लोमा भी किया हुआ है DELED, और 2023 में आप ग्रेजुएशन भी पास हैं, तो कैसे पॉसिबल है? एक कैंडिडेट दो जगह कैसे पढ़ाई कर सकता है, दो डिग्री कैसे ले सकता है? तो पहले उसको कंप्लीट कर लीजिए, फिर आवेदन करिएगा DELED में और एडमिशन लीजिएगा। अगर कोई ट्वेल्थ पास हो चुका है वो फॉर्म भर सकता है, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। एक साथ दो आप नहीं कर सकते हैं। डिप्लोमा आईटीआई वाले कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो I hope friends आपको जो है इसके बारे में सारी जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। बहुत जल्द आपको जो हम एक प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है, स्टेप बाय स्टेप एक फॉर्म भर के बताएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए। मिलते हैं किस नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।